विदाख सुनिल प्रभु ने आउचित्ते के मुद्दे पर दूद उत्बादक किसानों का मुद्धा आज सभाग्रु में उठाया उन्होंने कहा कि दूद उत्बादक किसानों को पाच रुपए अनुदान केनी की मांग भी उनोंने की है सरकार ने किसानों को 35 रुपे दूद का हमिवावत तैक्या है मगर फिर भी किसानों को 25 रुपे में अपना दूद बेशना पड़ रहा है इसलिए दूद उत्पादक किसानों को 5 रुपे अनुदान देने की मांग विदायस दूनिल प्रभु ने अज सभागर में की तक का अनुदान देना चाहिए कि परिपत्रक जो निकाला है सरकार ने उसमें दूद का भाव 34 रुपे है और किसान को 25 रुपे मिलता है उसमें किसान की बहुत भारी संक्या में उसका दुखसान हो रहा है और इसलिए नाशिक, पुना, नगर इस सारे शेत्र में किसान अंदोलन कर रहे है सरकार अब सोने का जिस तरह का एक कोशिश कर रही है तो इस सरकार को जगाने का काम हम लोग कर रहे है कि इस किसानों को अगर नयाय देना है दूद दूद पादक तो पाश तक के अनुदान जो है वो देना चाहिए और मुझे लगता है कि सरकार ने इस अदिवेशन पिरेड में इसकी गोश्टा करनी चाहिए नहीं तो इस किसानों के मुद्दे के उपर और बहुत सारे मुद्दे के उपर हम हाउस चलने नहीं देंगे ये भूमी काम ले रहे है वही चगन भुझबर पर सवाल पूछने पर उन्होंने कहा कि भुझबर को अलग नाए और नवाब मली को अलग नाए ये बात ठीक नहीं है कैमरा परसन राजकुमार मोहड के साथ प्रकाश शुंकलवार के रिपोर्ट